हेलो बच्चों, आप सभी का पुनः हमारे चैनल ideal Dev Classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए वार्षिक परीक्षा 2022-23 का प्रश्न पत्र लेके आए हैं, विषय सामाजिक विज्ञान का। बच्चों, जो आपकी बोर्ड परीक्षा होने वाली है, उस बोर्ड परीक्षा के लिए विषय सामाजिक विज्ञान कक्षा आठवीं का महत्वपूर्ण प्रश्न पत्र लेके आए हैं और ये प्रश्न पत्र आपके प्री बोर्ड एग्जाम होने वाले हैं, उसमें भी महत्वपूर्ण है। चलिए, ये अभ्यास प्रश्न पत्र सेट है और ये बहुविकल्पी, सबसे पहले आपको बहुविकल्पी प्रश्न आएंगे जिसमें सही विकल्प का चयन करना है और प्रत्येक प्रश्न एक अंक का रहेगा और कितने प्रश्न आएंगे, दस प्रश्न। इस प्रकार आपके सही विकल्प दस अंक आएंगे। तो चलिए इसका पहला सही विकल्प देखते हैं हम। पहला सही विकल्प क्या कह रहा है, पढ़िए। भारत में अंग्रेजी शासनकाल को किस नाम से जाना जाता है? प्रश्न क्या है, भारत में अंग्रेजी शासनकाल को किस नाम से जाना जाता है? चार ऑप्शन है। ए नंबर औपनिवेशिक युग, बी नंबर प्राचीन युग, सी नंबर मध्य युग और डी नंबर आधुनिक युग। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा चार ऑप्शनों में से? इसका सही आंसर आ जाएगा ए नंबर औपनिवेशिक युग। फिर इसके बाद आप सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, सती प्रथा पर कब पाबंदी लगाई गई थी? प्रश्न क्या है, सती प्रथा पर कब पाबंदी लगाई गई थी? ए नंबर अठारह सौ पच्चीस में, बी नंबर अठारह सौ तीस में, सी नंबर अठारह सौ बत्तीस में और डी नंबर अठारह सौ उनतीस में। तो इसका सही आंसर आ जाएगा दूसरे का डी नंबर अठारह सौ उनतीस में। सती प्रथा पर अठारह सौ उनतीस में पाबंदी लगाई गई थी। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह कहाँ से शुरू हुआ था? प्रश्न है अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह कहाँ से शुरू हुआ था? A number Meerut, B number Delhi, C number Fatehabad और डी नंबर सहार सहारनपुर। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ए नंबर मेरठ। अठारह सौ सत्तर ईस्वी का विद्रोह मेरठ से शुरू हुआ था। कहाँ से शुरू हुआ था? मेरठ से। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर, विकास एवं उपयोग की दृष्टि से संसाधन कितने प्रकार के होते हैं? प्रश्न क्या है, विकास एवं उपयोग की दृष्टि से संसाधन कितने प्रकार के होते हैं? ए नंबर एक, बी नंबर दो, सी नंबर तीन और डी नंबर चार। क्या होगा इसका आंसर? इसका सही आंसर आ जाएगा दो नंबर दो, बी नंबर का आंसर सही होगा। विकास एवं उपयोग की दृष्टि से संसाधन दो प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर पाँच, किस महाद्वीप में विश्व की सर्वाधिक जनसंख्या रहती है? प्रश्न है किस महाद्वीप में विश्व की सबसे अधिक सबसे ओ सॉरी किस महाद्वीप में विश्व की सर्वाधिक जनसंख्या रहती है? तो आपको मालूम है वह कौन सा महाद्वीप आएगा? ए नंबर उत्तरी अमेरिका, बी नंबर दक्षिण अमेरिका, सी नंबर एशिया और डी नंबर अंटार्कटिका। तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर एशिया महाद्वीप। एशिया महाद्वीप में विश्व की सर्वाधिक जनसंख्या रहती है। फिर इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या दिया है, रेशम का कीट किस पेड़ पर पाला जाता है? प्रश्न क्या है, रेशम का कीट किस पेड़ पर पाला जाता है? इसके चार ऑप्शन है, A number neem, B number सहतूत, सी नंबर नारियल और डी नंबर शीशम। बताइए इसका आंसर क्या होगा, जल्दी सोचिए। इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर सहतूत। रेशम का कीट सहतूत पेड़ पर पाला जाता है। नेक्स्ट अगला प्रश्न, एक टपकता नल, एक टपकता नल वर्ष में कितना जल व्यर्थ करता है? A number 120 litre, B number 1200 litre, C number 100 litre और डी नंबर 1000 लीटर। प्रश्न है एक टपकता नल वर्ष में कितने, कितना जल व्यर्थ करता है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर 1200 लीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सच्चर समिति सच्चर समिति का गठन कब किया गया? ए नंबर 2001, बी नंबर 2003 और सी नंबर 2005 में और डी नंबर 2006 में। प्रश्न क्या है, सच्चर समिति का गठन कब किया गया? इसके चार ऑप्शन आपको यहाँ पे दिए हुए हैं। ए नंबर 2001 में, बी नंबर 2003 में, सी नंबर 2005 में, डी नंबर 2006 में। चलिए बताइए इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर 2005 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कानून बनाने का अधिकार किस संस्था का है? कानून बनाने का अधिकार किस संस्था का है? इसमें आपको चार ऑप्शन दिए हैं, ए नंबर न्यायालय का, बी नंबर संसद का, सी नंबर सरकार का और डी नंबर पुलिस का। चलिए बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर संसद का। कानून बनाने का अधिकार किस संस्था का है? तो वह है संसद का। तो बी नंबर का आंसर सही होगा। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है और अंतिम सही विकल्प है, ईवीएम का विस्तारित रूप क्या है? प्रश्न क्या है, ईवीएम का विस्तारित रूप क्या है? इसमें ए नंबर दिया election vice minister, B number दिया electronic voting machine, C number दिया इजराइल विद मास्टर और डी नंबर दिया इलेक्शन विद मास्क। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर आ जाएगा B number electronic voting machine. EVS का विस्तारित रूप क्या है? Electronic voting machine. इस प्रकार बच्चों आपके यहाँ पे 10 अंक कंप्लीट हुए। यदि जो बच्चे ओलंपियाड राउंड वन में पास हुए हैं और ओलंपियाड राउंड टू में जा रहे हैं, वे बच्चे भी इन प्रश्नों का अध्ययन करेंगे, क्योंकि आपके सिलेबस से ही पूछा जाएगा। ओलंपियाड टू में सिलेबस से ही अधिक पूछा जाएगा, इसलिए इसका उपयोग इसमें आप ओलंपियाड परीक्षा में भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसके बाद आपका लघुत्तरीय प्रश्न आएंगे। ये लघुत्तरीय प्रश्न कितने मार्क्स के रहेंगे? आपके तीन मार्क्स के रहेंगे। और ये कितने प्रश्न रहेंगे? ग्यारह से बीस तक। तो चलिए इसका प्रश्न नंबर ग्यारह देखते हैं। प्रश्न नंबर ग्यारह क्या है? किस पुर्तगाली यात्री द्वारा भारत तक पहुंचने के लिए समुद्री मार्ग का पता लगाया था? किस पुर्तगाली यात्री द्वारा भारत तक पहुंचने के लिए समुद्री मार्ग का पता लगाया गया, लगाया था? तो उत्तर में हो जाएगा वास्को डिगामा पुर्तगाली यात्री द्वारा। इसके द्वारा वास्को डिगामा पुर्तगाली यात्री द्वारा सन अठारह चौदह सौ अंठानवे में भारत तक पहुंचने के लिए समुद्री मार्ग का पता लगाया था। किसने लगाया था? वास्को डिगामा पुर्तगाली द्वारा। और कब लगाया गया? चौदह सौ अंठानवे में। नेक्स्ट अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर बारह, इल्बर्ट बिल सरकार ने क्यों वापस लिया? देखिए क्वेश्चन क्या है, इल्बर्ट बिल सरकार, जो इल्बर्ट बिल पास हुआ था उसको सरकार ने क्यों वापस लिया, प्रश्न ये है। तो चलिए इसका उत्तर क्या है, अठारह सौ तिरासी में सरकार ने इल्बर्ट बिल लागू करने का प्रयास किया। कब किया था प्रयास? अठारह सौ तिरासी में सरकार ने इल्बर्ट बिल लागू करने का प्रयास किया। इस विधेयक में प्रावधान था, और जो इल्बर्ट बिल बना था उसमें क्या प्रावधान था? प्रावधान था कि भारतीय न्यायाधीश, जो भारत के न्यायाधीश हैं, भारतीय न्यायाधीश भी ब्रिटिश या यूरोपीय व्यक्तियों पर मुकदमे चला सकते हैं। ये किसमें, जो इल्बर्ट बिल बना था उसमें ये बताया, बिल में ये विधेयक पास हुआ कि भारतीय न्यायाधीश, जो भारत के न्यायाधीश होते हैं, वे भी ब्रिटिश और यूरोपीय व्यक्तियों पर मुकदमे चला सकते हैं। परंतु अंग्रेजों के विरोध की वजह से, अब इस बिल का विरोध किसने किया? अंग्रेजों ने। अंग्रेजों के विरोध की वजह से सरकार ने यह विधेयक वापस ले लिया। कौन सा विधेयक? एल्बर्ट बिल जो विधेयक पास हुआ था उसे वापस ले लिया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह, अंग्रेजी भाषा सिखाने की जरूरत पर मैकाले ने जोर क्यों दिया? देखिए, क्या अंग्रेजी भाषा कहाँ की भाषा थी? इंग्लैंड की भाषा थी। इस भाषा को सिखाने के लिए, किसको सिखाने के लिए? हिंदुस्तान के व्यक्तियों को या हिंदू, हिंदुस्तान के लोगों को सिखाने के लिए मैकाले ने जोर क्यों दिया? तो उसका उत्तर है, देखिए, अंग्रेजी भाषा सिखाने की जरूरत पर मैकाले ने इसलिए जोर दिया क्योंकि उनका मानना था कि अंग्रेजी के ज्ञान से भारतीयों को दुनिया की श्रेष्ठ, श्रेष्ठतम साहित्यिक कृतियों को पढ़ने का मौका मिलेगा। अंग्रेजी पढ़ाना लोगों को सभ्य बनाने, उनकी रुचियों, मूल्यों और संस्कृति को बदलने का रास्ता हो सकता है। क्या था? अंग्रेजी यदि भाषा सीख जाते थे, यदि अंग्रेजी पढ़ना, तो वहाँ के लोगों लोगों को क्या बनाना? सभ्य बनाना और उनकी रुचियों को बदलना, मूल्यों और संस्कृति को, तो जो उनकी मूल्य और संस्कृति को बदलने का एक रास्ता उनके सामने खुल जाता यदि अंग्रेजी, इसलिए उन्होंने क्या किया? अंग्रेजी भाषा पर अधिक जोर दिए। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चौदह, कृषि पर आधारित तीन उद्योगों के नाम लिखिए। तो आप उत्तर बता देंगे कृषि पर आधारित उद्योग के नाम क्रमशः क्या क्या हैं? खाद्य संसाधन, वनस्पति, तेल तथा सूती वस्त्र। ये क्या हो गया? कृषि आधारित तीन उद्योग हो गए। कौन कौन से? खाद्य संसाधन, वनस्पति तेल तथा सूती वस्त्र। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर पंद्रह, संसाधन की परिभाषा लिखिए। प्रश्न क्या है? संसाधन की परिभाषा लिखिए। तो आप उत्तर बताएंगे, हमारे पर्यावरण में उपलब्ध प्रत्येक वस्तु को हमारी आवश्यकताओं को पूरा करने में प्रयुक्त की जा सकती है। हमारे पर्यावरण में उपलब्ध प्रत्येक वस्तु जो हमारी आवश्यकताओं को पूरा करने में प्रयुक्त की जा सकती हैं और जिनको बनाने के लिए प्रौद्योगिकी उपलब्ध है, जो आर्थिक रूप से संभाव्य और साहित्यिक रूप से मान्य है, एक संसाधन कहलाते हैं। ये क्या कहलाते हैं? एक संसाधन कहलाते हैं। इस प्रकार प्रश्न नंबर पंद्रह कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर सोलह, मिश्रित कृषि क्या है? यह किन किन देशों में प्रचलित है? उत्तर देखिए, फसलों के उत्पादन के साथ साथ पशुपालन भी किया जाता है और भोजन व चारे की फसलें उगाई जाती हैं, तो इसे मिश्रित खेती कहते हैं। और ये कहाँ कहाँ प्रचलित है, किन किन देशों में प्रचलित है? यह यूरोप, पूर्वी संयुक्त राज्य अमेरिका, अर्जेंटीना, दक्षिण पूर्वी ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और दक्षिण अफ्रीका में प्रचलित है। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर सोलह यहाँ पे कंप्लीट होता है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर सत्रह। प्रश्न नंबर सत्रह में क्या कहा है? भूमि को महत्वपूर्ण संसाधन क्यों माना जाता है? जो भूमि होती है उसे महत्वपूर्ण संसाधन क्यों माना जाता है? तो आप उत्तर बता सकते हैं, भूमि हमारे जीवन का आधार है। जो भूमि है वो हमारे जीवन का आधार है। इसके बिना हमें आवास, खाना, पानी इत्यादि कुछ भी प्राप्त नहीं होगा, इसलिए भूमि को महत्वपूर्ण संसाधन माना जाता है। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर सत्रह कंप्लीट। नेक्स्ट अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर अठारह, संसद किसे कहते हैं? प्रश्न क्या है? संसद किसे कहते हैं? तो आप उत्तर बताएंगे, जनता द्वारा चुने हुए प्रतिनिधियों के समूह को संसद कहा जाता है। क्या फिर उसके बाद क्या प्रश्न है, संसद किसे कहते हैं? तो आप उत्तर के बताएंगे, जनता द्वारा चुने हुए प्रतिनिधियों के समूह को संसद कहा जाता है। लोग संसद के लिए अपने प्रतिनिधि का निधियों का चुनाव करते हैं। यह संसद सरकार को नियंत्रित करती है और उनका मार्गदर्शन करती है। इसको आप सांसद, संसद मीन्स या सांसद किसे कहते हैं ये भी कह सकते हैं हम। जनता द्वारा चुने हुए सभी प्रतिनिधियों के समूह को सांसद कहा जाता है। लोग सांसद के लिए अपने प्रतिनिधियों का चुनाव करते हैं। यह सांसद सरकार को प्रति को नियंत्रित करती है और उनका मार्गदर्शन करती है। इस प्रकार प्रश्न नंबर अठारह कंप्लीट होता है। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, न्यूनतम वेतन क्या, न्यूनतम वेतन का क्या आशय है? प्रश्न क्या बनेगा आपका यहाँ पे, न्यूनतम वेतन का, यहाँ पे का छूट गया है, लिख लेंगे आप। न्यूनतम वेतन का क्या आशय है? तो आप उत्तर बताएंगे, न्यूनतम वेतन जो किसी नियोक्ता द्वारा अपने श्रमिकों को भुगतान किया जाता है, जिसे सामूहिक समझौते या व्यक्तिगत अनुबंध से कम नहीं किया जाता, नहीं किया जा सकता, न्यूनतम वेतन कहलाता है। फिर से एक बार रिपीट करते रहे, न्यूनतम वेतन जो किसी नियोक्ता द्वारा अपने श्रमिकों को भुगतान किया जाता है, जिसे सामूहिक समझौते या व्यक्तिगत अनुबंध से कम नहीं किया जा सकता, न्यूनतम वेतन कहलाता है। नियोक्ता मीन्स क्या हो गया, जो हमें क्या दे रहा है, वेतन दे रहा है, और श्रमिक जो वेतन ले रहा है, और इनके बीच में क्या होता है, एक समझौता होता है या व्यक्तिगत अनुबंध होता है। जैसे मान लीजिए कि आपको सौ रुपये में प्रतिदिन कार्य करना है, तो सौ रुपये से कम उन्हें वेतन नहीं दिया जा सकता। नेक्स्ट प्रश्न है, आपके क्षेत्र में उपलब्ध उपलब्ध किन्हीं दो सॉरी आपके क्षेत्र में उपलब्ध किन्हीं पांच जन सुविधाओं के नाम बताइए। तो जो आपके क्षेत्र में जनता जो जनता के लिए जो सुविधाएं उपलब्ध कराई गई उनके नाम बताना है। तो आपको मालूम है प्रत्येक क्षेत्र में उपलब्ध जन सुविधाएं क्या क्या हैं। बिजली प्रत्येक गांव मिलेगी, सार्वजनिक परिवहन ये भी, विद्यालय, अस्पताल और संचार के साधन इत्यादि। ये क्या हो गए, जन जो हमारे क्षेत्र में उपलब्ध जन सुविधाओं के नाम है ये। इसका नेक्स्ट अगला प्रश्न है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आएंगे तो आपके 11 से 20 तक के प्रश्न कितने अंक रहेंगे, तीन अंक के। अब इसके बाद आपके पाँच अंक के प्रश्न आ रहे हैं, ये चार प्रश्न रहेंगे, इसमें आपको दो दो प्रश्न देंगे, दो में से जो प्रश्न आपको बनेगा उसका उत्तर आपको देना है। जैसे आप प्रश्न नंबर इक्कीस देखते हैं। प्रश्न नंबर इक्कीस में क्या कहा है प्रश्न, नील का व्यापार बढ़ाने के लिए अफसर और व्यावसायिक एजेंट किस प्रकार कार्य करने लगे। प्रश्न क्या है, नील का व्यापार बढ़ाने के लिए अफसर और व्यावसायिक एजेंट किस प्रकार कार्य करने लगे। तो आप उत्तर बताएंगे, अठारहवीं सदी के आखिरी दशकों से ही बंगाल में नील की खेती तेजी से फैलने लगी। कब से? अठारहवीं सदी के आखिरी दशकों से ही बंगाल में नील की खेती तेजी से फैलने लगी। जैसे जैसे नील का व्यापार फैला, कंपनी के अफसर और व्यावसायिक एजेंट नील के उत्पादन में पैसा लगाने लगे। कंपनी के कंपनी के बहुत सारे अधिकारियों ने नील के अपने कारोबार पर ध्यान देने लग ध्यान देने के लिए अपनी नौकरियां छोड़ दी।
भारी मुनाफे की उम्मीद में स्कॉटलैंड और इंग्लैंड के बहुत सारे लोग भारत आए और उन्होंने नील के बागान लगा लिए। जिन किसानों के पास नील को पैदावार के लिए पैसा नहीं था, उन्हें कंपनी और नए नए बैंक कर्जा देने को तैयार रहते थे। तो इस प्रकार नील का व्यापार बढ़ाने के लिए जो अफसर और व्यावसायिक एजेंटों ने एजेंट किस प्रकार कार्य करने लगे, आपको बताया कि नील की खेती तेज़ी से फैलने लगी। जैसे जैसे नील का व्यापार फैला, कंपनी के अफसर और व्यावसायिक एजेंट नील के उत्पादन में पैसा लगाने लगे। कंपनी के बहुत सारे अधिकारियों ने नील के अपने व्यापार कारोबार पर ध्यान देने के लिए अपनी नौकरियाँ तक छोड़ दी। भारी मुनाफे की उम्मीद से स्कॉटलैंड और इंग्लैंड के बहुत सारे लोग भारत आए और उन्होंने नील के बागान लगा लिए। जिन किसानों के पास नील की पैदावार के लिए पैसा नहीं था तो उन्हें कंपनी और नए नए बैंक जो आए थे उन्होंने कर्जा देना शुरू कर दिया। इस प्रकार प्रश्न नंबर इक्कीस कंप्लीट हुआ। इसके बाद नेक्स्ट इसका अथवे का प्रश्न है। अब देखिए यहाँ पे दो प्रश्न आ गए, एक प्रश्न इक्कीस में दो प्रश्न रहेंगे, एक अथवे में रहेगा। तो जो प्रश्न आपको बनेगा आप उसका उत्तर लिख दीजिएगा। देखिए अथवे का प्रश्न क्या कह रहा है, वन कानूनों का आदिवासी समूहों के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा। प्रश्न क्या है, वन कानूनों, जो वन में कानून लगाए गए उसका आदिवासी समूह के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा। तो आप उत्तर बताएंगे, वन कानूनों का आदिवासी समूह के जीवन में निम्नलिखित प्रभाव पड़ा। नंबर एक, आदिवासियों को जंगलों में स्वतंत्र रूप से घूमने, झूम खेती करने, फल इकट्ठा करने या पशुओं का शिकार करने की मनाही कर दी। मनाही कर दी यानी मना कर दिया गया। जो आदिवासी क्या करते थे, जंगलों में स्वतंत्र रूप से घूमते थे और वो कैसी कैसी करते थे, आदिवासी लोग झूम खेती करते थे, फल इकट्ठा करते थे और पशुओं का शिकार करते थे। इस जब वन कानून लागू हुआ तो इन सब के लिए उन्हें मना कर दिया गया। फिर सेकंड नंबर, वन कानूनों के लागू होने से झूम काश्तकारों को जीवन यापन की समस्या होने लगी। जब वन कानून बन गए तो जो वहाँ के झूम काश्तकार या किसान हैं उनका जीवन यापन करने की समस्या बन गई उनकी। तीसरा, आदिवासी पूर्णतः वनों पर निर्भर थे। जो वहाँ के आदिवासी थे संपूर्ण रूप से या पूर्णतः कहाँ पे वनों पर निर्भर थे तथा वे वनों को अपनी माता मानते थे। वन को क्या मानते थे, अपनी माता मानते थे। यह कानून लागू होने से उनका जीवन संकट में आ गया। और अगला पॉइंट, चौथा पॉइंट है, आदिवासियों को मजबूरन रोजगार की तलाश में दूसरे इलाकों में जाना पड़ा। तो इस प्रकार वन कानूनों का आदिवासी जीवन के समूह पर प्रभाव पड़ा। नेक्स्ट अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर बाईस। प्रश्न नंबर बाईस क्या है, फौजदारी और दीवानी कानून कोई कानून कोई दो अंतर लिखिए। फौजदारी और दीवानी कानून में कोई दो अंतर लिखिए बताया यहाँ पे आपको। देखिए हमने पहले फौजदारी के बारे में बता दिए। फौजदारी कानून ऐसे व्यवहार या क्रिया से संबंधित है जिन्हें कानून में अपराध माना जाता गया है। उदाहरण के लिए चोरी, दहेज के लिए औरतों को तंग करना, हत्या इत्यादि। ये किसके अंतर्गत आते हैं, फौजदारी कानून के अंतर्गत। फिर दूसरा नंबर देखिए इसी का फौजदारी कानून का। फौजदारी कानून में सबसे पहले आमतौर पर प्रथम सूचना या रिपोर्ट दर्ज कराई जाती है। इसके बाद पुलिस अपराध की जांच करती है और अदालत में केस फाइल करती है। तो इस प्रकार ये फौजदारी कानून के दो पॉइंट बताए। अब इसी के अंतर का है, दीवानी कानून के बता देते हैं दो पॉइंट। दीवानी कानून में क्या होता है, दीवानी कानून का संबंध व्यक्ति विशेष के अधिकारों के उल्लंघन या अवहेलना से होता है। उदाहरण के लिए जमीन बिक्री, चीज़ों की खरीदारी, किराया, तलाक आदि से संबंधित विवाद किसके अंतर्गत आ जाते हैं, ये दीवानी कानून के अंदर अंतर्गत। सेकंड प्रश्न, सेकंड नंबर क्या है इसका, दीवानी कानून में प्रभावित पक्ष की ओर से न्यायालय में एक याचिका दायर की जाती है। अगर मामला किराए से संबंधित है तो मकान मालिक या किराएदार मुकदमा दायर कर सकता है। तो इस प्रकार आपको हमने प्रश्न नंबर 22 में फौजदारी और दीवानी कानून में कोई दो अंतर बता दिए। अब इसका अथवे का प्रश्न आएगा, हमने हमने आपको पहले बता दिया, आपके पाँच अंक के जो प्रश्न आएंगे वो दो प्रश्न आएंगे, एक अथवे में रहेगा। आपको जो प्रश्न बने आप उसका उत्तर लिख सकते हैं। अब इसका अथवे का प्रश्न क्या कह रहा है, यदि आदिवासी समुदाय वन भूमि पर अपना अधिकार खो देता है तो किस प्रकार की ज्ञान संपदा के खोने का खतरा उत्पन्न हो जाएगा। प्रश्न को ध्यान से पढ़िए। यदि आदिवासी समुदाय, जो आदिवासी समूह समुदाय है, वन भूमि पर अपना अधिकार खो देते हैं, यानी वन भूमि से उनका अधिकार हट जाता है, तो किस प्रकार की ज्ञान संपदा से के खोने का खतरा उत्पन्न होगा। चलिए इसका उत्तर देखते हैं। आदिवासी लगभग दस हज़ार तरह के पौधों का इस्तेमाल करते हैं। जो आदिवासी लोग हैं या आदिवासी समुदाय हो, दस हज़ार तरह के पौधों का इस्तेमाल करते हैं। उनमें से लगभग आठ हज़ार प्रजातियाँ दवाइयों के तौर पर, जो आठ हज़ार प्रजातियाँ हैं वो किस रूप में उपयोग की जाती हैं, दवाइयों के। तीन सौ पच्चीस प्रजातियाँ कीटनाशकों के तौर तौर पर, और चार सौ पच्चीस प्रजातियाँ गोंद, रेजिन और डाई के तौर पर, और पाँच सौ पचास प्रजातियाँ रेशों के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। इनमें से तीन हज़ार पाँच सौ प्रजातियाँ भोजन के रूप में इस्तेमाल होती हैं। जब आदिवासी समुदाय वन भूमि पर अपना अधिकार खो देते हैं तो यह सारी ज्ञान संपदा भी खत्म हो जाती है। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर बाईस का अथवा वाला प्रश्न कंप्लीट होता है। इसके बाद प्रश्न नंबर तेईस इंपॉर्टेंट प्रश्न है, नवीकरणीय एवं अनवीकरणीय संसाधनों संसाधन कोई तीन अंतर बताइए। नवीकरणीय और अनवीकरणीय संसाधनों में कोई तीन अंतर बताइए या लिखिए। तो हम इसके तीन पॉइंट अलग अलग करके बता दिए हैं। देखिए, नवीकरणीय संसाधन, ये संसाधन शीघ्रता से नवीकृत अथवा पुनः पूरित हो जाते हैं, जबकि अनवीकरणीय संसाधन क्या होते हैं, ये संसाधन एक बार समाप्त होने के बाद उनके नवीकृत अथवा पुनः पूरित में हजारों वर्ष लग जाते हैं। फिर सेकंड अंतर देखिए, इनमें कुछ संसाधन असीमित हैं, किसमें, नवीकरणीय संसाधन में कुछ संसाधन असीमित हैं और उन पर मानव क्रियाओं का प्रभाव नहीं होता। और अनवीकरणीय संसाधन में ये संसाधन वे हैं जिनके भंडार सीमित हैं। नवीकरणीय संसाधन के भंडार असीमित हैं और अनवीकरणीय संसाधन के भंडार कैसे हैं, सीमित हैं। फिर तीसरा अंतर देखिए, नवीकरणीय संसाधन जैसे जल, मृदा और वन है, इनका लापरवाही से उपयोग इनके भंडारण को प्रभावित करता है। और अनवीकरणीय में देखिए, यहाँ पे अनवीकरणीय संसाधन आएगा, लिखने में मिसिंग हो गई है। अनवीकरणीय संसाधन जैसे कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, ये सभी संसाधन सीमित मात्रा में होने के कारण इनका उपयोग भंडार को खत्म कर सकते हैं। तो थोड़ा सा आप यहाँ संशोधन कर देंगे, यहाँ क्या लिखेंगे, अनवीकरणीय, इसको क्या पढ़ेंगे आप, अ, ठीक है। अनवीकरणीय संसाधन कौन से हो गए, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस। और नवीकरणीय संसाधन कौन से हो गए, जल, मृदा और वन। इस प्रकार से आपका प्रश्न नंबर तेईस यहाँ पे कंप्लीट होता है। इसके बाद इसी का अथवा का प्रश्न, अब आपको इन दोनों प्रश्न में जो प्रश्न का उत्तर बनता है आप उसका उत्तर लिखेंगे। अब यहाँ पे अथवा का उत्तर क्या है, अथवा का प्रश्न देखते हैं। जमशेदपुर, जिसे साकची साकची कहा जाता है, में लोहा इस्पात स्थापित होने के क्या कारण है, लिखिए। देखिए, जमशेदपुर में लोहा इस्पात स्थापित क्यों किया गया, उसका कारण लिखना है आपको। तो हमने उत्तर बताया है, जमशेदपुर में लोहा इस्पात उद्योग स्थापित होने के निम्नलिखित कारण है। नंबर एक, नंबर एक कारण क्या है इसका, यह स्थान बंगाल नागपुर रेल मार्ग पर काली माटी स्टेशन से 32 किलोमीटर दूरी पर था। कौन सा स्थान? जमशेदपुर। फिर नंबर दो, यह स्थान जमशेदपुर जो स्थान है लौह अयस्क, कोयला, मैंगनीज निक्षेपों के साथ साथ कोलकाता के निकट भी था, यहाँ जहाँ विशाल बाजार भी उपलब्ध था। तीसरा पॉइंट, टिस्को को झरिया कोयला क्षेत्रों से कोयला और ओडिशा तथा छत्तीसगढ़ से लौह अयस्क, चूना पत्थर, डोलोमाइट और मैंगनीज प्राप्त होता है। इसका तीसरा पॉइंट कंप्लीट हुआ। चौथा पॉइंट, खरकई और स्वर्ण रेखा नदियों से पर्याप्त जल की आपूर्ति होती है। कहाँ पर? जमशेदपुर में। नंबर पांचवा पॉइंट, यहाँ सरकारी प्रोत्साहन से पर्याप्त पूंजी उपलब्ध हुई। इस प्रकार से ये हमने इसके क्या बता दिए, कितने कारण बताए? पांच कारण बताए। जमशेदपुर में लोहा इस्पात स्थापित होने के हमने यहाँ पांच कारण आपको बता दिए। अब उसके बाद क्या है, अतः भौगोलिक रूप से जमशेदपुर देश में लोहा इस्पात केंद्र के रूप में सर्वाधिक सुविधाजनक स्थान पर था, इसलिए यहाँ इस्पात संयंत्र स्थापित किया गया। इस प्रकार ये प्रश्न नंबर आपका कौन सा प्रश्न था? प्रश्न नंबर तेईस का उत्तर कंप्लीट हुआ। इसका नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर चौबीस, महत्वपूर्ण प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसकी तैयारी अच्छे से कर लीजिए। प्रश्न है, हमारे मौलिक अधिकार कितने हैं? सभी को मालूम है कि हमारे मौलिक अधिकार कितने हैं, उनके नाम लिखिए एवं किन्हीं दो मौलिक अधिकारों का वर्णन कीजिए। तो आपको मालूम है कि हमारे पहले मौलिक अधिकार कितने थे? सात। अब कितने बचे? छः। मौलिक अधिकार कितने हैं? छः। देखिए इसका उत्तर कैसे लिखेंगे। मूल रूप से भारत के संविधान के भाग तीन में, भारत के संविधान के भाग तीन में सात मौलिक अधिकारों को शामिल किया गया था, शामिल किया गया था। इनमें संपत्ति का अधिकार शामिल था, जिसे चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा हटा दिया गया था। अब केवल छह मौलिक अधिकार हैं जो निम्न है। नंबर एक, समानता का अधिकार। नंबर दो, स्वतंत्रता का अधिकार। नंबर तीन, शोषण के विरुद्ध अधिकार। नंबर चार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। नंबर पाँच, संस्कृति और शिक्षा का अधिकार। नंबर छः, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। इस प्रकार अब कितने मौलिक अधिकार हैं? छह मौलिक अधिकार हैं। पहले सात थे, संविधान के भाग तीन में कितने थे? सात मौलिक अधिकार थे, लेकिन चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा एक मौलिक अधिकार हटा दिया गया। वह कौन सा मौलिक अधिकार हटाया गया? संपत्ति का अधिकार। इस प्रकार आपका अब इसके बाद उसने और क्या कहा, किन्हीं दो मौलिक अधिकारों का वर्णन कीजिए। तो देखिए हम दो मौलिक अधिकारों का वर्णन यहाँ करके बताएं। दो अधिकारों का, मौलिक अधिकारों का वर्णन इस प्रकार। नंबर एक, स्वतंत्रता का अधिकार। इस अधिकार के अंतर्गत अभिव्यक्ति और भाषण की स्वतंत्रता, सभा या संगठन बनाने की स्वतंत्रता, देश के किसी भी भाग में आने जाने और रहने तथा कोई भी व्यवसाय, पेशा या कारोबार करने का अधिकार शामिल है। किसमें? स्वतंत्रता के अधिकार में। और दूसरा क्या है? शोषण के विरुद्ध अधिकार। संविधान में कहा गया है कि मानव व्यापार यानी मानव का व्यापार करना, जबरिया श्रम यानी जबरदस्ती किसी से श्रम कराना, चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को मजदूरी पर रखना अपराध है। ये किसके अंतर्गत? शोषण के विरुद्ध अधिकार के अंतर्गत यह आता है। इस प्रकार आपका प्रश्न चौबीस कंप्लीट हुआ। अब उसके अथवा का प्रश्न देख लेते हैं। अथवा का प्रश्न क्या कह रहा है? लोगों की हिस्सेदारी और उत्साह से जुड़ने का संसद पर क्या प्रभाव पड़ता है? संसद मीन्स होता सांसद पे। तो उत्तर हो जाएगा, भारत एक लोकतांत्रिक देश है। हमारा भारत देश कैसा है? लोकतांत्रिक देश है। यहाँ भारतीयों को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि नागरिक के रूप में हमारी भूमिका प्रतिनिधियों के चुनाव के साथ खत्म नहीं होती। देखिए, हमारा भारत देश क्या है? एक लोकतांत्रिक देश है और यहाँ भारतीयों को, जो भारत के लोगों को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि नागरिक के रूप में हमें भूमिका प्रतिनिधियों के, नागरिक के रूप में हमारी भूमिका प्रतिनिधियों के चुनाव के साथ ही खत्म नहीं होती। जैसे क्या हुआ, चुनाव हुआ, हमने वोट डाल दिए, वही हमारी भूमिका खत्म नहीं होती। इसके बाद बाद अखबारों और अन्य संचार माध्यमों के जरिए इस बात पर नज़र रखना है कि हमारे सांसद क्या कर रहे हैं। अगर हमें लगता है कि वे सही काम नहीं कर रहे हैं तो हम उनकी आलोचना करते हैं। इस प्रकार हमें इस बात को ध्यान, सदा ध्यान में रखना चाहिए कि लोगों की जितनी जिम्मेदारी होती होगी और जितने उत्साह से जुड़ेंगे उतना ही सांसद को या संसद को अपना काम सही ढंग से करने में मदद मिलेगी। इस प्रकार ये प्रश्न नंबर 24 और ये प्रश्न पत्र के प्रत्येक प्रश्नों को हमने उत्तर सहित आपको बता दिए। और ये पेपर आपकी दोनों परीक्षा भी प्री बोर्ड होने वाली है, प्री बोर्ड परीक्षा और वार्षिक परीक्षा जो आपकी मार्च में होने वाली, उस परीक्षा के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ठीक है बच्चों, यदि आपको हमारे द्वारा जो प्रश्न के उत्तर बताए गए ये अच्छे लगे हों तो आप हमारे चैनल ideal Dev classes subscribe कीजिए, लाइक कीजिए एवं आपके दोस्तों या अन्य ग्रुपों में इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए।